तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। हम हैं भाई थीम कस्टमाइजेशन पर, अभी हम हैं एस्ट्रा प्रो के थीम्स, थीम वाले सेक्शन पर, ठीक है। यहाँ मैं बैक आके आप लोगों को दिखा देता हूँ। एंड यहाँ पर अभी हम हेडर बिल्डर पर, और यहाँ हम एक हेडर, अ, अपनी थीम को कस्टमाइज़ कर रहे हैं, एक हेडर बना रहे हैं, ठीक है। हेडर में हम पेजेस एंड लोगो वगैरह ऐड करते हैं। अभी मैंने जो है हेडर पे सारे फंक्शंस जो उसको मैंने डिलीट कर दिया। ये हेडर का कंटेनर आपके पास आ रहा है जिसके अंदर हमें तीन रॉ मिल रहे हैं, ठीक है। इ-, अ, यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन प्लस का आइकन आ रहा है हमारे सामने, तो इसके अंदर रहते हुए हम काम करेंगे, ठीक है। अभी यहाँ पर एक प्लस का आइकन आ रहा है, सिंपल हम प्लस पर क्लिक करते हैं और उसके बाद जो है हम, अ, यहाँ पर हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन मिल रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर समझिए account, button, H T M L और site logo, primary menu, secondary menu, search button, social icon, ठीक है। तो सबको लगा कर देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर साइट लोगो, यहाँ पर मैं लोगो ऐड कर देता हूँ और ये ऐड हो गया है। कोई हम, हमने स्पेशल लोगो अभी बनाया नहीं, तो यहाँ से आप लोगो भी सिलेक्ट कर सकते हो। ये देखो यहाँ पे साइट लोगो, मैं यहाँ पर कोई भी लोगो जो है चेक करता हूँ, अगर हो तो वो मैं इंस्टॉल <coughs> यहाँ पर लगा देता हूँ। खैर अभी हमने सिर्फ यहाँ पर <coughs> लोगो को ऐड किया, ठीक है। <coughs> एंड यहाँ पर एक प्लस का आइकन और आ रहा है हमारे पास, एंड यहाँ पर भी एक प्लस का आइकन आ रहा है। एंड सबसे पहले इस प्लस के आइकन पर हम क्लिक करते हैं और यहाँ पर हमें चाहिए क्या, <coughs> पेजेस, ठीक है। हमने होम अबाउट अस जो हमने उस दिन क्रिएट किया था जो पेज, वही पेज हमें चाहिए। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर प्राइमरी मेन्यू को हम सिलेक्ट कर लेंगे। जब हम पेज क्रिएट कर रहे थे तब वहाँ एक ऑप्शन आ रहा था प्राइमरी मेन्यू का, याद होगा आपको। तो सिंपल मैं वही प्राइमरी मेन्यू को क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये शो करवा देगा। देखो लोगों के बाद जो है उसने ये पेजेस जो है वो शो करवा दिया हमें। आप ड्रैग एंड ड्रॉप भी इस तरीके से कर सकते हो कि पेजेस आप जो है मुझे बीच में चाहिए या पेजेस मुझे लेफ्ट में चाहिए, इस तरीके से जैसे मैं ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहा हूँ, ठीक है। एंड यहाँ पर आ, अभी मैं प्लस पे क्लिक करता हूँ और एक सर्च बटन लगा कर देखता हूँ। ये सर्च बटन भी आ चुका है भाई हमारे पास, ठीक है। मैं इसको राइट साइड पे कर देता हूँ कुछ इस तरीके से, <coughs> ठीक है। तो <coughs> और बाकी यहाँ पर अगर मैं इसके नीचे भी कुछ ऐड करना चाहूँ, <coughs> आप लोगों को समझाता हूँ। यहाँ पर एक मैं विजिट ऐड कर लेता हूँ या फिर सोशल आइकन ऐड कर लेता हूँ, तो वो सोशल आइकन जो है मेरे <coughs> हेडर के नीचे ऐड हो जाएगा। देखो इस तरीके से। पर हम चाह रहे कि सिर्फ यही सेक्शन में हेडर का यही सेक्शन रहे और इसके अंदर रहते हुए हो, तो मैं सिंपल <coughs> यहाँ पर इस वाले ऑप्शन में प्लस पे क्लिक करके सोशल आइकन यहीं पर लगा दूंगा इस तरीके से। <coughs> तो <coughs> क्लियर है, उम्मीद है कि आप लोगों को समझ आया होगा। एंड यहाँ पर पब्लिश, बैक, हमने <coughs> ये सारी चीज़ें जो है अपने हेडर में जो है वो ऐड कर दी है। एंड अगेन बैक, हम अपने थीम के जो है मेन सेक्शन पे आ चुके हैं, ठीक है। एंड ये वाला ऑप्शन का हमारे पास अभी कोई काम नहीं है, इसको हम डन रहने देते हैं। हेडर पोजीशन। <coughs> अब उसके पास उसके जो बाद नेक्स्ट ऑप्शन है वो है ब्लॉग के आप हमने तो एक ब्लॉग पेज भी बनाया है, ठीक है, जिसके अंदर हमारा पूरा वेबसाइट का कंटेंट होता है, जो भी हम अपलोड करते हैं, जो भी हम पोस्ट करते हैं। ब्लॉग के बाद <coughs> आप लोग ब्लॉग का कंटेनर विथ वगैरह सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। <coughs> अभी हमने <coughs> कोई भी ब्लॉग पोस्ट पोस्ट नहीं किया, तो जब मैं पोस्ट करूँगा तो उसके स्टाइल के हिसाब से मैं आप लोगों को बता दूँगा। <coughs> यहाँ पर एक ऑप्शन भी है सिंगल पोस्ट, कोई भी, जैसे कि आ, मैं आप लोगों को समझाता हूँ, मैं अपनी वेबसाइट में आ जाता हूँ, मैं ब्लॉग पर क्लिक करता हूँ। इंटरनेट थोड़ा सा स्लो है स्टूडेंट्स, तो एडजस्ट कर लीजिएगा। खैर हम आते हैं क्लास की तरफ। वेबसाइट ओपन नहीं हो रही है वरना मैं आप लोगों को दिखाता, ठीक है। कंटेनर लेआउट, मैंने लेआउट का आप लोगों को बताया था, सेम वही काम यहाँ पर है कि आप अपने स्टाइल, अपने इमेजेस वगैरह को किस तरीके से यूज़र के सामने शो कराना चाहते हैं, तो वो ये आपसे पूछ रहा है, ठीक है। अभी हम जब ब्लॉग पोस्ट करेंगे तो इस सेटिंग पे आकर हम सबसे पहले तो वो सेटिंग करेंगे, ठीक है। तो आप लोग ने पांच ब्लॉग पोस्ट जो है वो अपलोड कर दिया होगा, तो आप लोग ने करना क्या है अब देखना, ब्लॉग पोस्ट में आप आए, ठीक है, आप <coughs> ठीक है, आप ये सब पहले सिलेक्ट करेंगे। आप सबसे पहले नॉर्मल वाला करके देखना, पब्लिश करना, ठीक है। उसके बाद अपनी वेबसाइट ओपन करना, जाना ब्लॉग वाले सेक्शन पे, देखना भाई वो किस तरीके से शो हो रहा है, ठीक है। फिर उसके बाद आना, फिर दोबारा इस ऑप्शन पे, फिर आपने नैरो ये वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, उसके बाद यहाँ पर पब्लिश करना है, फिर जाना, फिर देखना कि स्टाइल चेंज हुआ है, यानी सारी चीज़ें आपने खुद करके देखनी है, इंप्लीमेंट करनी है, जब ही आप लोगों को समझ में आएगा, ठीक है। जो मैंने ब्लॉग पोस्ट जिस जो असाइनमेंट मैंने दिया था, जो आप लोग करके लाए हो, ठीक है, तो वो जो पेज है वो किस तरीके से शो हो रहा है, ये जाकर आप लोग ज़रूर देखना। और उसके बाद तो है ये लेआउट, इसको भी आप लोग चेंज कर लेना, जैसे कि इसको चेंज करोगे, इसको चेंज करके देखोगे, इसको चेंज करके देखोगे, ठीक है। ये सारी चीज़ें हाँ, ये ब्लॉग में ज़रूरी होती है जो कि ऐड है, ठीक है। Feature image and categories title, ठीक है। और अब हम बैक आ जाते हैं। उसके <coughs> बाद जो है एक ऑप्शन है हमारे पास पेज का। पेज के अंदर सिंगल पेज, उसके अंदर भी लेआउट का सेटिंग है, ठीक है। लेआउट आप किस तरीके से रखना चाह रहे हो, ये भी आप जब कंटेंट अपलोड करो अपने ब्लॉग पे या होम पेज पर, ठीक है, होम पेज पर कैसे करोगे वो भी मैं बताता हूँ, ठीक है। तो लेआउट यहाँ से भी आप लोग देख लेना सिंगल पेज का, यहाँ भी वही ऑप्शन है सर्च पेज का कंटेंट का लेआउट, ठीक है। उसके बाद एक ऑप्शन है साइड बार का। साइड बार मैंने आप लोग को <coughs> उस दिन भी बताया था, अगर ये वेबसाइट चलती है तो मैं आपको बताता हूँ। ये देखो यहाँ पर मैं पहले जब वेबसाइट पर आ रहा था, ये ब्लॉग स्ट्रक्चर आपसे ना पूछ रहा है। देखो अब यहाँ से अंदाज़ा लगा लो कि ये मेरा एक पोस्ट है, ये इस तरीके से दिख रहा है एंड ये जो साइड बार है वो इस तरीके से दिख रही है, ठीक है। अब मैं अपने कस्टमाइज़ पर आता हूँ, सब में आपको ये ऑप्शन मिलेंगे। अभी मैं हूँ साइड बार पर, वो सॉरी साइड बार पर, एंड यहाँ पर देखो left side bar and right side bar, मैंने राइट साइड बार को सिलेक्ट किया हुआ है। वो आप यहाँ पर देख सकते हो, ये आ गया हमारा कंटेंट, ये हमारी इमेज आ गई, ये हमारा कंटेंट आ गया और ये हमारा साइड बार आ गया। अगर आप साइड बार नहीं चाह रहे हो अपनी वेबसाइट पे तो आप ये नो साइड बार पर क्लिक करोगे। अगर साइड बार सेटिंग कर रहे हो तो इस पर आके आप करोगे पब्लिश, ठीक है। या लेफ्ट में आपको साइड बार चाहिए होता तो हमेशा राइट साइड है साइड बार, ठीक है। और उसके बाद साइड बार का जो विड्थ होता है थर्टी परसेंट नॉर्मली होता है, उसको उतना ही हम छोड़ देंगे, ठीक है। ठीक है, तो ये वाला आप लोगों को क्लियर हो गया होगा लेआउट वाला, ठीक है। आप कंटेंट आपने अपलोड किया, अब हर पेज के लेआउट पे जाकर आप लोग जो है वो देखिए। अब शो कौन-कौन से पेज में करवाना है वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। अब आते हैं भाई फुटर बिल्डर। फुटर में हम क्या काम कर सकते हैं भाई, फुटर पे हम जो है यहाँ पर देखें, फुटर में मैं एक मेन्यू अगर मैं बनाऊँ तो वो मैं अपने फुटर में ऐड कर सकता हूँ यहाँ पर, सही है। उसके बाद यहाँ पर जो है मैं सोशल आइकन लगा कर देखता हूँ, सोशल आइकन आ गया। फुटर मेन्यू मैंने अभी तक कोई <coughs> मेन्यू जो है अलग से जो है वो मैंने बनाया हुआ नहीं है। जैसे मैंने हेडर के लिए प्राइमरी मेन्यू जो है वो बनाया था, आ, ये वाले ऑप्शन पे आके अपीयरेंस और मेन्यू <coughs> ये वाला ऑप्शन, यहाँ पर हम आ गए। हमने क्या करा था, प्राइमरी मेन्यू पे हमने चेक लगाया था, <coughs> ठीक है। अभी हम बनाते हैं एक फुटर मेन्यू। हेडर तो हमने बना लिया, अब हम फुटर के लिए एक अलग से मेन्यू बनाते हैं, ठीक है। <coughs> आप चाहो इस मेन्यू को जो है वो डिलीट भी कर सकते हो। अभी आप क्या करोगे, आप सबसे पहले आओगे एक न्यू मेन्यू क्रिएट करोगे। इसको अगर मैं <coughs> डिलीट करना चाहूँ, अभी मैं फ़िलहाल इसको कर देता हूँ फुटर मेन्यू, इसको मैं फुटर में भी चेक लगा देता हूँ और यहाँ पर मैं सेव मेन्यू करता हूँ। उसके बाद <coughs> अब देखते हैं कि ये <coughs> शो हुआ या नहीं। मैं कस्टमाइज़ पे आ जाता हूँ और इसको कट करके मैं दोबारा से फुटर मेन्यू ले लेता हूँ। फुटर मेन्यू, ये देखो वो पेजेस जो है यहाँ पर भी शो हो गए जो हमने यहाँ पर चेक मार्क लगाया था, ठीक है। सोशल आइकन आप ऐड कर सकते हो और भाई क्या क्या चीज़ें ऐड कर सकते हो, यहाँ देखो विजिट्स भी ऐड कर सकते हो। अब विजिट्स क्या चीज़ होती हैं, हम ना छोटी छोटी चीज़ें अपने फुटर पर जो है ऐड करते हैं। जैसे मैंने किया हुआ है ना, देखो मैंने अपने फुटर में क्या किया हुआ है, अपनी वेबसाइट के बारे में बताया हुआ है, <coughs> ठीक है, एक कंटेंट ऐड किया हुआ है और यहाँ पर जो वेबसाइट के लिए about us, privacy policy, X Y Z जो भी पेज होता है वो मैंने ऐड किया हुआ है, social links and contact us, ठीक है। अब <coughs> आप इस तरीके से तो नहीं कर सकते अपनी मर्ज़ी से, <coughs> जो थीम में सेटिंग है वो अभी हम कर सकते हैं। अपने मर्ज़ी से करने के लिए <coughs> जब हम अपनी मर्ज़ी के मुताबिक थीम बनाएंगे जब हम इस तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी <coughs> जिस तरीके से होता है तो हम वो लगा कर देखते हैं, ठीक है। मैं आपको विजिट का समझाता हूँ। अभी हम आते हैं मेन्यू पे एंड हम चलते हैं, यहाँ पर एक ऑप्शन होगा विजिट्स का, ठीक है। हमें सीधा इस पर चले जाना है। अपेयरेंस के अंदर सारे ऑप्शन, आज हम अपेयरेंस पढ़ रहे हैं, ठीक है, ये याद रखना भाई। अब देखो यहाँ पर जो है विजिट्स, हम बहुत सारे विजिट्स ऐड कर सकते हैं। जैसे साइड बार पर हमने सर्च बटन ऐड किया हुआ है, रिसेंटली रिसेंट पोस्ट वगैरह ऐड किया हुआ है, ठीक है। अब है ये फुटर का सेक्शन, ठीक है। ये <coughs> क्या आपसे पूछ रहा है, फुटर बार सेक्शन वन, ठीक है। अब हम इसके अंदर जो है आ, ये वाला फुटर जो है मैंने अभी क्लास से पहले जो है वो ऐड किया था, एक इमेज मैंने ऐड की थी, आ, इसको फ़िलहाल मैं छोड़ देता हूँ और फुटर टू को मैं ऐड करता हूँ अभी, ये फुटर टू, ठीक है। अभी यहाँ पर मैं क्या करता हूँ <coughs> जो है एक बटन ऐड करता हूँ। बटन के अंदर मैं यहाँ पर कुछ भी लिख देता हूँ। उसके बाद जो है मैं एक इमेज भी ऐड कर देता हूँ। अब वो <coughs> जाकर देखते हैं कि फुटर में शो हो भी रहा है या नहीं। एक इमेज यहाँ से मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ सबसे पहले तो ये वाली इमेज जो है सिलेक्ट कर लेता हूँ मैं और यहाँ पर मैं अपडेट कर देता हूँ। अब आता हूँ मैं कस्टमाइज़ पर। अब हमने क्या करा था, विजिट टू, उसको मैं सिलेक्ट करूँगा यहाँ पर और जो जो चीज़ें हमने अपने विजिट में ऐड करी होगी वो सारी चीज़ें जो है हमारे फुटर पर शो होना शुरू हो जाएंगी। जैसे मैंने अभी बटन करा था और यहाँ पर जो है एक इमेज करा था, तो वो आप फुटर में शो करवा सकते हो।
ठीक है। जस्ट मैं आपको करना बता रहा हूँ, अ, डिज़ाइनिंग की बात हम बाद में करेंगे। फुटर भी अलग-अलग किस्म के होते हैं, ठीक है, एक तरीके का फुटर नहीं होता। ई कॉमर्स फुटर अलग होता है, <coughs> ब्लॉगिंग फुटर अलग होता है, ठीक है। उसके बाद जो है बहुत सारी इंस्टीट्यूट की साइट है, उनका भी फुटर अलग होता है। सोशल आइकन, बहुत सारी वेबसाइट का आपने देखा होगा सो, सोशल आइकन वगैरह, जैसे इसका देखो, इसमें सोशल आइकन है, लोकेशन कुछ इस तरीके से है, ठीक है, बॉटम बार इसने इस तरीके से बनाया हुआ है, ठीक है। जस्ट मैं आपको लगाना सिखा रहा हूँ, ठीक है, कि इस, इस तरीके से जो है वो लगता है, ठीक है। और उसके बाद लगाने के बाद यहाँ पर करो पब्लिश और बैक आ जाओ। ये ऑप्शन क्लियर हो गया हमारा। अब आते हैं साइट आइडेंटिटी पे, ठीक है। साइट आइडेंटिटी पे आने के बाद यहाँ पर हमसे पूछ रहा है कि अपने साइट का आप एक आइकन सेलेक्ट करो। अब कौन सा आइकन ये पूछ रहा है, अब ज़रा देखना कि, आ, मेरी ये वेबसाइट है, <coughs> यहाँ पर जो है ऊपर मेरे माउस पे अगर आप फोकस करो तो एक आइकन आ रहा है, यहाँ पर आइकन आ रहा है ना, तो यही ये आइकन पूछ रहा है कि आप अपनी वेबसाइट के लिए एक आइकन सेलेक्ट करें जो कि हम, अ, शो करवाएंगे आपकी वेबसाइट पे, सही है। तो <coughs> एक आइकन जो है मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ से, सिलेक्ट साइट आइकन। तो ये, ये आइकन की बात कर रहे हैं। अभी हमारे पास शायद कोई आइकन पड़ा हो, क्योंकि जो है ना फ़िलहाल के लिए मैं किसी भी इमेज को अपलोड कर देता हूँ। फ़िलहाल जो है हमें अपने लोगों की नीड पड़ेगी, नेक्स्ट क्लास में मैं लोगो भी बना लूँगा, ठीक है, कोई सिंपल सा, <coughs> ठीक है। तो मैंने यहाँ पर अपना जो लोगो है वो सिलेक्ट किया हुआ है। यहाँ पर आप कर सकते हो जितना भी आप का, आ, मतलब पीएनजी में इमेज है उसका सबसे पहले तो आप इमेज लगाओगे कौन सी, ऐसी इमेज लगाओगे जिसका बैकग्राउंड जो है ना ना हो, जिसको हम पीएनजी का नाम देते हैं, ठीक है। कितने लोगों को पता होगा पीएनजी वो इमेज होती है जिसकी बैकग्राउंड नहीं होती। तो हमने अपने लोगों को पीएनजी में यहाँ पर अपलोड करना है, ठीक है। जो फोटोशॉप कैनवा वगैरह जानता है तो वो कर सकता है, ठीक है। ये अगर आप किसी क्लाइंट के लिए <coughs> काम कर रहे होगे तो वो आपको सारी चीज़ें खुद प्रोवाइड करेगा कि ये मेरा लोगो है, ठीक है। आप बोल, आप बोलोगे कि भाई पीएनजी लोगो चाहिए तो वो सारी चीज़ें वो आपको प्रोवाइड करता है। उसके बाद <coughs> यहाँ पर क्रॉप इमेज पर क्लिक करो और अभी खैर ये इमेज जो है एरर आ रहा है, ये क्रॉप नहीं कर पा रहा है, ठीक है। <coughs> कोई आइकन वगैरह जो है आप लोग यहाँ पर सेट कर लेना। गूगल पर कोई आइकन देख लेते हैं।
इंटरनेट, इंटरनेट जो है ना यहाँ बहुत इशू है इंटरनेट का। ये पीएनजी हम डाउनलोड कर लेते हैं एंड एक वेबसाइट पर आते हैं, बीजी रिमूव। यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, जो भी इमेज होगी उसको हम <coughs> क्या कर सकते हैं भाई, अब बैकग्राउंड उसका रिमूव कर सकते हैं इस वेबसाइट से। देखो आप इस टाइप की भी वेबसाइट बना सकते हो WordPress पर, इमेज डाउनलोडिंग साइट। अभी हम अपने आइकन को पीएनजी करते हैं और यहाँ से डाउनलोड, ठीक है, सेव करते हैं, अपनी वेबसाइट पर आते हैं, इस इमेज को कट करते हैं, वो आइकन यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं, साइट आइकन, अपलोड इमेज। शायद कुछ सर्वर वगैरह में इशू है जब भी ये जो है ना अपलोड नहीं हो रहा। अगर आपको कोई इशू आए तो मुझे बताइएगा, नेक्स्ट क्लास में इस इशू को देखेंगे। आ, आप लोग के पास भी एक इशू आएगा जब लोकल होस्ट पे आप काम करोगे, आ, तो क्या इशू आएगा कि आप <coughs> इमेज वगैरह जो है अपलोड नहीं कर पाओगे, इस तरीके का एरर आएगा, ठीक है। तो वो मैं सॉल्व करना आप लोगों को नेक्स्ट क्लास में बता दूंगा। अगर एरर आता है तो आप लोग बताइएगा, ठीक है। आइकन तो लग गया। आ, यहाँ पर ऊपर देखो हम कस्टमाइज पे थे ना, तो ये आइकन जो है वो लग गया, ठीक है। और यहाँ पर पब्लिश, अब इसको भी मैं रिफ़्रेश करता हूँ एक बार, तो ये भी आइकन जो है वो चेंज हो जाएगा। वेबसाइट ओपन करके देख लेते हैं, शायद थोड़ी देर में हो जाए अपडेट हो गए। खैर हमने आइकन यहाँ पर सेट कर दिया एंड यहाँ पर आ, सेव कर दिया, ठीक है। तो यहाँ तक क्लियर है ना भाई क्लास? आ, दस मिनट और बाकी हैं मेरे ख्याल से।
चले फिर ठीक हो गया। और उसके बाद कुछ और ऑप्शंस अभी देख लेते हैं, आज हमें ये कंप्लीट करना है। साइट आइडेंटिटी हमने देखा। <coughs> उसके बाद एक ऑप्शन है यहाँ पर हेडर का, ये देखो ये पेजेस वगैरह हमने मेन्यू का काम ये वाले ऑप्शन से कर लिया था। वही ये पूछ रहा है आ, कि मेन्यू पे ये देखो आइकन जो है थोड़ी देर बाद जो है वो चेंज हो गया मेरी वेबसाइट का, ठीक है। हाँ भाई <coughs> तो हम थे यहाँ पर मेन्यू पे, ठीक है। मेन्यू ये वाला ऑप्शन पे हमने <coughs> पेज वगैरह ऐड किया था, ठीक है। तो यहाँ से ये भी पूछ रहा है कि भाई आप कुछ पेज वगैरह ऐड करना चाहते हैं अपनी वेबसाइट पर, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर देखो तो ऐड आइटम्स करके आप ऐड कर सकते हैं, यहाँ भी वही ऑप्शन है, ठीक है, जो हमने उस दिन ऐड किया था, ठीक है। जो ऑप्शन हमने पढ़ लिया वो दोबारा नहीं पढ़ेंगे, शायद इंटरनेट जो है वो बहुत इशू कर रहा है इस वजह से। देखो विजिट्स में जो है ना हमें बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं। <laughs> सिंपल मैं आप लोगों को समझाऊं कि विजिट्स में हमें हम इमेज ऐड कर सकते हैं कहीं पर भी, हेडर के अंदर ऐड कर सकते हैं, ठीक है, <coughs> अपनी मर्ज़ी से, <coughs> सही है। उसके बाद फुटर में कर सकते हैं, सही है। उसके बाद जो है हम रिसेंट पोस्ट वगैरह साइड बार, जो अब ये चल रहा है साइड बार, साइड बार के अंदर हम रहते हुए काम कर सकते हैं, ठीक है। ये इस तरीके से ड्रैग एंड ड्रॉप होता है, ठीक है, खुलता है इस तरीके से, तो आप लोग देख लेना यहाँ पर, ठीक है। तो वही ये विजिट यहाँ पर हमसे पूछ रहा है कि आप विजिट्स पे काम करेंगे, तो हमने वहाँ पे सेलेक्ट किया तो यहाँ पर कोई ऑप्शन नहीं आ रहा। अब एक ऑप्शन है होम पेज सेटिंग, <coughs> ये कौन सा ऑप्शन है यहाँ पर पढ़ो, मैंने पहले कितने बार बताया हुआ है, ये सबसे ज़रूरी ऑप्शन होता है हमारी वेबसाइट पे। ये ऑप्शन जल्दी देखो और जल्दी से चैट पे बताओ ये कौन सा ऑप्शन है, ये लास्ट ऑप्शन है और ये सबसे ज़रूरी है। खालिद ने सही बोला। उसके बाद जो है रीडिंग सही है। अनस बस यस यस करते रहता है पर कुछ बोलता ही नहीं है, कुछ बोल लिया करो भाई। यूसुफ ने भी सही बोला रीडिंग, क्योंकि ये चीज़ जब सेट नहीं करोगे तो कोई भी बंदा आपकी वेबसाइट पे या खुद भी जाओगे वेबसाइट पे तो वो खाली दिखाएगा, क्योंकि हमने होम पेज पे काम किया हुआ होता है, अलग अलग पेज पे काम किया हुआ होता है, तो वो हमने सबसे पहले पेज शो करवाना होता है, ठीक है। <laughs> तो ये ऑप्शन ध्यान में रखो।
एडिशनल सीएसएस एक ऑप्शन है हमारे पास। <coughs> अच्छा, अब सीएसएस क्या होता है? जितनी भी वेबसाइट है वो जो है वो कोड पर बनी हुई है, आप लोगों को इतना तो पता है। WordPress जो एक टूल है, ठीक है, हम जो एक टूल को सीख रहे हैं, हम कोडेड कोड पर तो अभी हम जा रहे नहीं हैं, ठीक है। मैं अपनी वेबसाइट पर आता हूँ। ये जो स्टाइल हुआ हुआ है ना, ये जो एक बॉक्स बना हुआ है, ये जो इमेज पे रेडियस आ रहा है, ये एक बॉक्स बना हुआ है, यहाँ एक बटन है, यहाँ पर एक सर्च बटन है जिसको बॉर्डर मिला हुआ है, थोड़ा सा अच्छा देखने में लग रहा है, ठीक है। तो ये सब किसके किससे पॉसिबल हुआ है? ये सब जो है सीएसएस के ज़रिए पॉसिबल हुआ है। बट हम हम काम तो करते हैं, ठीक है, लेकिन उसके पीछे जो है ना कोडिंग हुई रहती है, ठीक है। तो ये सब एच टी एम एल, सबसे पहले तो एच टी एम एल पे काम होता है, उसके बाद तो सी एस एस, फिर उस उसको मिलाकर जो है और भी लैंग्वेजेस जैसे पी एच पी वगैरह को एक टूल बनाया जाता है जो कि WordPress बना है, ठीक है। अभी मैं आपको सी एस एस कोड दिखाता हूँ। आप यहाँ पर आएंगे, अपने ब्राउज़र के राइट क्लिक करेंगे, स्क्रॉल करेंगे, <coughs> यहाँ एक ऑप्शन होगा इम्पैक्ट का, आप जाएं इम्पैक्ट पर, तो देखो ये वेबसाइट के बैकएंड में क्या क्या कोडिंग यूज़ हुई हुई है वो यहाँ पर शो होगा। अभी ये लोड हो रहा है, ये देखो क्या क्या कोडिंग हुई हुई है, ये सब क्या है भाई, ये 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 बता भी रहा है एलिमेंटर फाइव किट से जो है ये सारी चीज़ें बनाई गई हैं और इसके पीछे ये ये कलर यूज़ हुआ हुआ है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। ये आपका जो है भाई सी एस एस, ये सारी चीज़ें आ गई, जो भी इस वेबसाइट के स्ट्रक्चर पे बैकग्राउंड पे यूज़ हुआ हुआ है वो जितनी भी कोडिंग कोई भी <laughs> बंदा यहाँ से देख सकता है, ठीक है। और एडिशनल <coughs> सी एस एस क्या होता है, वो जब <coughs> हम अपनी वेबसाइट पे करेंगे, <coughs> बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम अपनी मर्ज़ी से थीम डिज़ाइन करते हैं WordPress पर, ठीक है। अब ये बट <coughs> बटन है, ठीक है, <coughs> अब बटन को मैंने ना इसके नीचे लगाना है, ये रीड मोड के साइड पे लगाना है, तो <coughs> वहाँ पर ऐसा कोई सा भी ऑप्शन नहीं होगा कि हम अपने बटन को उठाकर जो है <coughs> रीड मोड के साथ लगा सकें, ठीक है, या कहीं भी लगा सकें जहाँ हमारी मर्ज़ी है। तो ऐसे में क्या होता है भाई कि एडिशनल सी एस एस काम आता है, हमें सी एस एस भी थोड़ी बहुत आनी चाहिए स्टाइलिंग के लिए। तो हम कोड के ज़रिए जो है अपने मर्ज़ी से बटन को कहीं भी मूव कर सकते हैं, लेफ़्ट राइट अप डाउन, अपनी मर्ज़ी से जो है वो कर सकते हैं। तो ये एडिशनल सी एस एस का काम होता है, ठीक है। तो सी एस एस स्टाइलिंग के लिए यूज़ होता है। और यहाँ पर एक ऑप्शन था एडिशनल सी एस एस, तो अगर इसकी नीड पड़ी हमें तो ज़रूर इंशाल्लाह इस पर भी काम करेंगे, ठीक है। तो <coughs> ये ऑप्शन हमें थीम कस्टमाइजेशन के अंदर मिलती है। <coughs> उसके बाद जो है आपकी वेबसाइट <coughs> टैब पर कैसी दिखेगी, ये इस तरीके से शो हो रहा है। आपकी वेबसाइट जो है मोबाइल फ़ोन पर कैसी दिखेगी, वो इस तरीके से शो हो रहा है, ठीक है। उसके बाद जो है ज़्यादातर तो है मोबाइल और डेस्कटॉप में यूज़ होता है, टैबलेट का इतना रोल नहीं होता।
कोई इतना यूज़ नहीं करता, ज़्यादातर हम पीसी और मोबाइल पे यूज़ कर रहे होते हैं। तो इसे हम कहते हैं रिस्पॉन्सिव, ठीक है। आप अपनी वेबसाइट अगर बना रहे हो तो रिस्पॉन्सिव भी बनाओ, ठीक है, ताकि आ, उसको वो मोबाइल पे भी अच्छे तरीके से दिखे, जैसे कि ये दिख रही है <coughs> सही है, एंड आपके पीसी में भी। तो यही सारे ऑप्शंस आप लोगों को समझाने थे, थीम कस्टमाइजेशन, कलर चेंज करना, हेडिंग का फॉन्ट चेंज करना, फुटर में विजिट्स वगैरह को ऐड करना, एंड होम पेज के कुछ सेटिंग्स हमने देखा, एंड यही सारी चीज़ें थी, ठीक है। तो ये एक ओवरव्यू था, इम्प्लीमेंट हमने की लेकिन इतनी नहीं की, ठीक है, क्योंकि कंटेंट नहीं है हमारे पास, हमने अभी तक अपनी वेबसाइट को डेवलप नहीं किया, स्टार्ट नहीं किया, ठीक है। सारे ऑप्शंस को ही अभी हम, हम अभी तक जो है वो समझ रहे हैं, ठीक है। तो ये थी भाई आज की क्लास।